स्टार्ट करते हैं RCC का अपना लेक्चर। पहले से हम ज़ीरो से सीखेंगे और पूरे वन की तरफ बढ़ेंगे। तो RCC की जो फुल फॉर्म है that is a reinforcement reinforced cement concrete होती है इसकी फुल फॉर्म, ठीक है, RCC की। आई RCC का जो कोड होता है, आर RCC का जो कोड होता है वो होता है I S चार सौ छप्पन दो हज़ार, ठीक है। अब RCC की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, पहले सबसे पहले हमें ये समझना है, ठीक है। तो RCC में होता क्या है, सबसे पहले है रिइंफोर्समेंट वर्ल्ड और दूसरा वर्ल्ड है सीमेंट वर्ल्ड। सीमेंट से हम ये समझेंगे, सीमेंट कंक्रीट से हम ये समझेंगे कि इसमें हम यूज़ कर रहे हैं cement plus sand plus aggregate, तो ये होता है हमारा कंक्रीट। इसको हम पूरा बोलते हैं कंक्रीट प्लस एग्रीगेट। एक्चुअल में हुआ क्या, जो कंक्रीट होती है उसमें सीमेंट है इंक्लूड, ठीक है। तो जो कंक्रीट होती है उसका नेचर क्या होता है, कंक्रीट का नेचर होता है कि किसी भी कंक्रीट का नेचर होता है कि कंप्रेसिव स्ट्रेंथ इसकी हमेशा क्या होती है, अच्छी। तो जैसे हम कभी भी कोई कॉलम बनाएं तो कॉलम में आता है एक्सियल लोड, जो कि उसके ठीक एक्सेस पे आता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि कंक्रीट क्या होता है, कंप्रेशन में क्या होता है, अच्छा। पर कंक्रीट किस में अच्छा नहीं होता, टेंशन में, क्योंकि टेंशन में क्या हो जाता है, क्रैक आ जाता है इसमें। तो इसको टेंशन की कमियों को दूर करने के लिए इसमें स्टील मिलाया गया, जिसकी वजह से इसका नाम पड़ा Reinforcement Cement Concrete. अब सबसे पहले हम पढ़ते हैं रीइंफोर्समेंट। रीइंफोर्समेंट में आता है आयरन, और आयरन के जो ग्रेड होते हैं रीइंफोर्समेंट में यूज़, वो होते हैं एफ ई ढाई सौ, एफ ई चार सौ पंद्रह, एफ ई पाँच सौ। ये सारे के सारे हमारे डिप्लोमा में ग्रेड यूज़ होंगे स्टील के, एफ ई ढाई सौ, एफ ई चार सौ पंद्रह और एफ ई पाँच सौ, ठीक है। अब एफ ई का क्या मतलब है और इस ग्रेड का क्या मतलब है। एफ ई का जो मतलब होता है, एफ ई का मतलब होता है आयरन से, तो F E iron, F E iron, F E iron. अब आयरन के बाद एक चीज़ आती है टू फिफ्टी। टू फिफ्टी क्या है? टू फिफ्टी का मतलब ये होता है कि ये स्टील की है यील्ड स्ट्रेंथ। यील्ड स्ट्रेंथ क्या है ये स्टील की? Yield strength. Yield strength को हम शो करते हैं न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, यानी इस यील्ड स्ट्रेंथ के बाद कोई भी चीज़ क्या हो जाएगी, टूट जाएगी। यानी स्टील ढाई सौ न्यूटन पर एम एम स्क्वायर का स्ट्रेस लेने के बाद टूट जाएगा, यानी इसकी स्ट्रेंथ कितनी है, two fifty newton per M M square. F E की चार सौ पंद्रह की कितनी है, चार सौ पंद्रह न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, और एफ ई पाँच सौ की कितनी है, five hundred newton per M M square. अब इसमें होता क्या है कि ये इसकी है यील्ड स्ट्रेंथ। यील्ड स्ट्रेंथ मतलब इसके तुरंत बाद ही स्टील टूट जाएगा, एफ ई ढाई सौ के तुरंत बाद ही स्टील क्या हो जाएगा हमारा, टूट जाएगा, ठीक है। अब कभी भी कोई भी चीज़ यील्ड स्ट्रेंथ पर डिज़ाइन नहीं करते, क्योंकि अगर मैं एफ ई ढाई सौ ले रहा हूँ और मैं इसकी पूरी स्ट्रेंथ मान रहा हूँ कि हाँ भाई ये टू फिफ्टी है और टू फिफ्टी स्ट्रेंथ के लिए इसको यूज़ करो, तो जहाँ भी इसमें थोड़ा सा भी ज़्यादा लोड आया तो ये स्टील क्या होने लग जाएगा, टूटने लग जाएगा। इसलिए कभी भी किसी चीज़ को यील्ड स्ट्रेंथ में डिज़ाइन नहीं करते, उसे डिज़ाइन करते हैं परमिसिबल स्ट्रेंथ में। किसी भी चीज़ को डिज़ाइन करते हैं परमिसिबल स्ट्रेंथ में, ठीक है। और जो परमिसिबल स्ट्रेंथ होती है उसको हम शो करेंगे स्टील के केस में सिग्मा एस टी से। सिग्मा आपको बताएगा स्ट्रेस को और एस टी बताएगा कि स्टील का स्ट्रेस है, ठीक है। और ये इसकी यील्ड स्ट्रेंथ है। यील्ड स्ट्रेंथ हम यूज़ नहीं करते, हम हमेशा परमिसिबल स्ट्रेंथ यूज़ करेंगे ताकि स्टील टूटे ना। तो होता क्या है, परमिसिबल स्ट्रेंथ जो होती है स्टील की एफ ई ढाई सौ, चार सौ पंद्रह, पाँच सौ की, ये कैसे निकाली जाती है, इस चीज़ को पहले हम समझेंगे। हमारे पास RCC के दो मेथड है, एक है वर्किंग स्ट्रेस मेथड और एक है लिमिट स्टेट मेथड, ठीक है। तो पहला मेथड है हमारे पास वर्किंग स्ट्रेस मेथड, दूसरा है लिमिट स्टेट मेथड। और इसमें अभी हम जो पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं working stress method. Limit state method जब स्टार्ट होगा उसको तब हम पढ़ेंगे, और अभी हमारा फोकस है वर्किंग स्ट्रेस मेथड पे। ये दो मेथड हमारे पास RCC में दिए हैं। तो सबसे पहले जो वर्किंग स्ट्रेस मेथड होता है, इसमें ये जो होती है ये है यील्ड स्ट्रेंथ। तो इसी में क्या होता है, कभी भी हम एफ ई ढाई सौ को पूरा यूज़ नहीं कर सकते, उसको हमेशा हम परमिसेबल स्ट्रेंथ में यूज़ करेंगे। और एफ ई ढाई सौ की परमिसेबल स्ट्रेंथ होती है 140 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, एफ ई चार सौ पंद्रह की होती है 230 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, और एफ ई पाँच सौ की होती है दो सौ पचहत्तर न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। इसका मतलब हम इसकी स्ट्रेंथ को 250 ना मान के मानेंगे 140, क्योंकि 250 के बाद जैसे ही स्ट्रेस बढ़ेगा तो ये क्या होने लग जाएगा, स्टील टूटने लग जाएगा। बट अगर ये परमिसिबल के अंदर है यानी 140 है, तो हम क्या मानते हैं कि कभी भी चीज़ को हम यील्ड पे डिज़ाइन नहीं करेंगे, इसको हम परमिसिबल पे डिज़ाइन करेंगे, ताकि लोड अगर बढ़े भी तो भी क्या हो, ये स्टील क्या ना हो, टूटे ना, ठीक है। तो पर इसके डिसएडवांटेज क्या होते हैं, देखिए जैसे एफ ई ढाई सौ है, ये उठा सकता था ढाई सौ की स्ट्रेंथ, पर कोड ने कहा कि आप 140 न्यूटन पर एम स्क्वायर की स्ट्रेंथ से ज़्यादा इसको स्ट्रेस नहीं दे सकते, 140 न्यूटन पर एम स्क्वायर से ज़्यादा इसको स्ट्रेस नहीं दे सकते, इसीलिए ये इसकी क्या है, परमिसिबल स्ट्रेस। अब स्ट्रेस वर्ड क्या है, परमिसिबल स्ट्रेस क्या है, सारा का सारा हम समझेंगे। बट अभी मैं जो मैं समझाना चाह रहा हूँ, मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि एफ ई ढाई सौ होती है यील्ड स्ट्रेंथ, यानी इसके ऊपर अगर इस पर स्ट्रेस आएगा तो चीज़ टूट सकती है, इसलिए कोई भी चीज़ जो डिज़ाइन होती है वो होती है परमिसिबल स्ट्रेस पे। एफ ई ढाई सौ का परमिसिबल स्ट्रेस होता है 140, ठीक है, ठीक है, और 140 परमिसिबल स्ट्रेस होता है, इसको शो करते हैं सिग्मा एस टी से। पहले मेन बात यह है। अब क्या होता है, RCC मैक्सिमम भरा पड़ा है कोड से, यानी I S चार सौ छप्पन दो हज़ार से, इस कोड से भरा पड़ा है। और इस कोड में बात कही गई है कि अगर आप परमिसिबल स्ट्रेस से ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं तो उस चीज़ को हम, उस स्ट्रक्चर को हम टूटा हुआ मानेंगे। मतलब अगर आप डिज़ाइन कर रहे हो 140 का और स्ट्रेस आ गया 150, तो हालांकि ये यील्ड स्ट्रेस ले सकता है 250 का, पर ये यील्ड स्ट्रेस कितना ले रहा है, 140 का, और जैसी इस पर 141 आए तो हम बोलेंगे स्ट्रक्चर हमारा फेल है, ठीक है, कोड के अकॉर्डिंग। पर वैसे स्ट्रक्चर फेल नहीं होता, स्ट्रक्चर क्या ले सकता है, 250 तक की स्ट्रेस ले सकता है, बट हम डिज़ाइन कितने पे करते हैं उसको 140 पे।
जैसे मैं एक एग्जांपल दूंगा एक क्रेन का, मैं कहूँगा कि एक क्रेन है वो दो टन का लोड उठा सकती है, बट मैं कभी भी उसको दो टन का लोड नहीं दूंगा, मैं उसको दो टन से कम दूंगा, या तो वन पॉइंट फाइव दूंगा या वन पॉइंट सिक्स दूंगा, ताकि कल, ताकि अगर काम करते हुए लोड अगर वन पॉइंट सेवन भी आए तो ये क्रेन टूटे ना। बट अगर मुझे पता है क्रेन दो टन का लोड उठा सकती है और मैं इसको दो टन का ही लोड दे रहा हूँ, तो अगर लोड हल्का सा भी ज़्यादा होता है, टू पॉइंट ज़ीरो वन भी होता है, तो क्रेन हमारी क्या हो सकती है, फेल हो सकती है। इसीलिए कभी भी किसी चीज़ को उसकी लिमिट पे डिज़ाइन नहीं किया जाता, हमेशा थोड़ा कम पे डिज़ाइन किया जाता है। अब बात आती है कि यील्ड स्ट्रेस क्या होता है और परमिसिबल स्ट्रेस क्या होता है। पहले हम इसको ढंग से समझेंगे। यील्ड स्ट्रेस यानी इस पर ढाई सौ न्यूटन पर एम स्क्वायर का स्ट्रेस आया, ठीक है, ये मैक्सिमम कितना स्ट्रेस ले सकता है, two fifty newton per M square का स्ट्रेस ले सकता है, बट परमिसिबल हम इसको देंगे कितना, one forty newton per M square का स्ट्रेस देंगे, ठीक है। अब हमें यहाँ पे दो फॉर्मूले याद होने चाहिए। सबसे पहले हमारे पास स्ट्रेस का फॉर्मूला, स्ट्रेस बराबर होता है हमारे पास फोर्स अपॉन एरिया। एक फॉर्मूला हमें ये याद रखना है स्ट्रेस का, और एक हमें याद रखना है कि स्ट्रेस का जो फॉर्मूला होता है जो हुक ने दिया था, स्ट्रेस प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन, ठीक है, यानी जितना आप स्ट्रेस दोगे उतना ही स्ट्रेन होगा। और सारी की सारी चीज़ें जो भी डिज़ाइन होती है वो हुक्स के लॉ पे होती है कि जितना आप स्ट्रेस दे रहे हो उतना ही स्ट्रेन हो। अगर ऐसा नहीं होगा, आपने इस, आपने स्ट्रेन दे दिया ज़्यादा और स्ट्रेस हो गया कम, या स्ट्रेस हो गया ज़्यादा स्ट्रेन हो गया तो कम, तो वो चीज़ हमेशा फेल होगी, ठीक है। ऐसा क्यों होगा ये भी हम आगे समझेंगे। तो मैंने आपको बताया स्ट्रेस बराबर होता है फोर्स अपॉन एरिया, या स्ट्रेस बराबर स्ट्रेस प्रोपोर्शनल टू होता है स्ट्रेन, ठीक है, स्ट्रेस प्रोपोर्शनल टू होता है आपका स्ट्रेन, ठीक है। अब ये जो प्रोपोर्शनल है ये बन जाएगा ई, यानी यंग मॉडुलस, और ये हो जाएगा स्ट्रेन, और इसका जो फॉर्मूला निकल के आता है वो आता है E equals to stress upon strain, जो यहाँ बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है, ठीक है। स्ट्रेन को शो करते हैं स्मॉल ई से, स्ट्रेस को शो करते हैं सिग्मा से। ये दोनों फॉर्मूला हमारे बहुत यूज़ होंगे, ठीक। अब बात आई यील्ड स्ट्रेस क्या होता है। अब इसको हमें समझने के लिए हमें माइल्ड स्टील का ग्राफ पढ़ना पड़ेगा। सबको मैक्सिमम लोगों को पता होगा कि माइल्ड स्टील का ग्राफ ऐसे होता है, ये होता है इसका स्ट्रेन और ये होता है इसका स्ट्रेस, ठीक है, और ये होता है इसका स्ट्रेन। अब हुक्स का लॉ तो ये कहता है कि जितना आप स्ट्रेस दे रहे हो उतना स्ट्रेन हो रहा है, ठीक है, बट एक लिमिट के बाद क्या होता है, जितना आप स्ट्रेस दे रहे होते हो उतना स्ट्रेन नहीं होता और आगे चल चल के कोई भी चीज़ क्या हो जाती है हमारी, टूट जाती है। यहाँ पे हम सबने पढ़ा होगा कि ये होता है ए, इसको बोलते हैं प्रोपोर्शनल लिमिट, जहाँ पे जितना आप स्ट्रेस दोगे उतना ही स्ट्रेन होगा। बी होती है आपके पास प्रोपोर्शनल लिमिट, ठीक है, सी होती है आपके पास अपर यील्ड लिमिट, डी होती है आपके पास लोअर यील्ड लिमिट, ई होती है आपके पास ब्रेकिंग अल्टीमेट स्ट्रेस, और डी पे कोई भी चीज़ क्या हो जाती है, ब्रेक हो जाती है। ठीक है, इतना लंबा हम नहीं समझेंगे इसको, हम जनरली समझेंगे कि जैसे कोई रबड़ है उसको हम खींच रहे हैं तो जितना हम उसको स्ट्रेन दे रहे हैं, स्ट्रेन मतलब क्या होता है, शेप ऑन चेंज। हम किसी भी चीज़ का जितना शेप बिगाड़ रहे हैं, फिर हम उसको अगर छोड़ रहे हैं अपनी वापस कंडीशन में आ रही है, that is a stress. Stress मतलब क्या होता है, किसी भी restoring force is a stress. मतलब अगर आप किसी रबड़ को खींच रहे हो, आप उसका शेप बिगाड़ रहे हो, that is a strain. पर जैसे आप उसको छोड़ रहे हो अपनी वापस कंडीशन में आ रही है, अपनी शेप में आ रही है, that is a stress. तो होता है तो स्ट्रेन क्या होता है, किसी भी ऑब्जेक्ट के या किसी भी चीज़ का अगर आप शेप बिगाड़ते हैं, जैसे कोई रबड़ हमने पकड़ा उसे खींचा, तो that is a strain, क्योंकि उसका शेप चेंज हुआ है। जब उसको वापस छोड़ेंगे तो रिस्टोरिंग फोर्स जिसकी वजह से वापस आ जाता है, this is a strain, this is a stress. ठीक है, तो हमेशा जितनी विकृति आती है, यानी जितना स्ट्रेन आता है उतना ही स्ट्रेस आना चाहिए, तभी भी कोई भी चीज़ हमारा एग्जिस्ट कर सकती है, टूटेगी नहीं। ठीक है, तो इस तरीके से सारा का सारा पैटर्न था। ठीक, बट हमारे पास जो काम की चीज़ है, जो हम शॉर्ट फॉर्म में समझेंगे, अगर मैं इसको मिटा दूँ, मैं सीधे सीधे बात ये बोलूँगा, जो मेन RCC में हम पढ़ेंगे, ज़्यादा डीप नहीं जाएंगे, जो हम मेन RCC में पढ़ेंगे ये है अल्टीमेट स्ट्रेस, जिसको हम यील्ड स्ट्रेस बोलते हैं स्टील के केस में। यील्ड स्ट्रेस जिसको हम बोलते हैं यील्ड स्ट्रेस। कोई भी चीज़ यील्ड स्ट्रेस पर डिज़ाइन नहीं की जाती, परमिसिबल स्ट्रेस पे की जाती है, क्योंकि अगर लोड बढ़ा और हमने यील्ड स्ट्रेस पर डिज़ाइन किया है तो वो ऑब्जेक्ट फेल हो जाएगा, इसलिए हमेशा उसको परमिसिबल लिमिट के अंदर डिज़ाइन करते हैं, जो कि इसकी है 140। अभी परमिसिबल स्ट्रेस हमने निकाला कैसे, अब इसको हम समझेंगे। एक वर्ड आता है, अब परमिसिबल स्ट्रेस आया कैसे, इसको हम समझेंगे। होता क्या है, अगर हम अल्टीमेट स्ट्रेस को, अल्टीमेट स्ट्रेस को किसी फैक्टर से डिवाइड करें, जिसका नाम होता है फैक्टर ऑफ सेफ्टी से डिवाइड करें, तो जो हमें मिलता है उसको बोलते हैं हम परमिसिबल स्ट्रेस, उसको बोलते हैं हम परमिसिबल स्ट्रेस। ठीक है, अब हमें पता क्या चलेगा फैक्टर क्या है, तो कोड ने हमें दिया है, कोड ने हमें दिए हैं ये फैक्टर वर्किंग स्ट्रेस मेथड के लिए कि अगर आप कंक्रीट के लिए यूज़ करोगे वो फैक्टर, तो फैक्टर होगा 3, और अगर आप स्टील के लिए यूज़ करोगे तो वर्किंग स्ट्रेस में फैक्टर होगा 1.78। तो अगर आप 250 को डिवाइड करते हैं 1.78 से, जो कि इसका फैक्टर ऑफ सेफ्टी है, तो हमें मिल जाएगा परमिसिबल स्ट्रेस, जो कि आपकी आएगी 120 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। इस तरीके से आप 415 और एफ ई 500 के लिए निकालेंगे तो वो 230 या 231 समथिंग आएगी, पर उसको कोड लेता है 230, और ये आती है 276 या 280, जिसको कोड लेता है 275। तो इस तरीके से परमिसिबल स्ट्रेस हमारे पास आ गई। तो आप समझ गए होंगे कि परमिसिबल स्ट्रेस क्या होती है। अल्टीमेट स्ट्रेस को एक फैक्टर ऑफ सेफ्टी से डिवाइड करते हैं, जिससे हमारा क्या आता है आपका परमिसिबल स्ट्रेस, जो कि कंक्रीट का होता है 3 और स्टील का होता है 1.78। ठीक है, तो इस तरीके से हमने क्या पढ़ लिया, परमिसिबल स्ट्रेस पढ़ दी रेनफोर्समेंट की। अब हम कंक्रीट के पास जाएंगे।
अब कंक्रीट में क्या होता है, कंक्रीट में क्या होता है, कंक्रीट के ग्रेड होते हैं M twenty, M fifteen, M twenty five. अब इसमें एम क्या है, इसमें एम शो करता है मिक्स को और ट्वेंटी शो करता है अल्टीमेट स्ट्रेस को। यहाँ पे इसको डायरेक्ट बोलते हैं अल्टीमेट स्ट्रेस, अल्टीमेट स्ट्रेस, इसको अल्टीमेट स्ट्रेस बोलते हैं। और स्टील के केस में अल्टीमेट स्ट्रेस के लिए वर्ड यूज़ किया जाता है यील्ड स्ट्रेस का, ठीक है। अब कभी भी कोई भी चीज़ अल्टीमेट पर डिज़ाइन नहीं की जाती, क्योंकि मैंने कहा अगर इसकी स्ट्रेस है न्यूटन पर M square, twenty newton पर एम स्क्वायर, आपने इसी पर डिज़ाइन कर दिया और हल्का सा स्ट्रेस ज़्यादा है तो ऑब्जेक्ट सीधे टूट जाएगा, इसलिए उसको एक परमिसिबल के डिजिट के अंदर डिज़ाइन किया जाता है। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ परमिसिबल स्ट्रेस के लिए डिज़ाइन किया जाता है, और कॉन्क्रीट स्ट्रेस को शो करते हैं सिग्मा से, और कॉन्क्रीट के स्ट्रेस को शो करते हैं सिग्मा सी बी सी से, ठीक है, सिग्मा सी बी सी से। तो एम ट्वेंटी के लिए ये होता है सेवन। मैंने कैसे निकाला, आपको सिग्मा सी बी सी निकालना है। मैंने क्या बताया था, ultimate stress upon factor of safety, ultimate stress है ट्वेंटी और फैक्टर ऑफ सेफ्टी है इसका थ्री। तो अगर आप इसको डिवाइड करेंगे आएगा सिक्स पॉइंट सेवन सेवन, जिसको कोड कहता है कि seven newton per M M square ले लो। तो इस तरीके से ही permissible stress sigma C B C का क्या होता है सात। आप ऐसे ही एम ट्वेंटी फाइव के लिए भी निकाल सकते हैं, एम ट्वेंटी के लिए भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हमेशा हमें एक बात याद रखनी है कि सारी की सारी चीज़ें डिज़ाइन होगी परमिसिबल स्ट्रेस के लिए, अल्टीमेट के लिए नहीं होती है वर्किंग स्ट्रेस मेथड में, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम एम फिफ्टीन का निकालेंगे तो इसकी अल्टीमेट स्ट्रेस हो जाएगी fifteen newton per M square stress, fifteen newton per M M square, और डिवाइड करेंगे तीन से तो ये आ जाएगा पाँच न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो इस तरीके से किसी भी चीज़ को हम परमिसिबल के अंदर डिज़ाइन करते हैं, अल्टीमेट पे नहीं करते, क्योंकि अल्टीमेट पे अचानक अगर थोड़ा ज़्यादा लोड हो जाता आता है तो स्ट्रक्चर हमारा फेल हो जाता है। और हमें हमेशा ये बात याद रखनी है कि रियल लाइफ में जो भी चीज़ एग्जिस्ट करती है वो हुक के लॉ पे करती है, यानी अगर आप जितना उसको डिफ्लेक्शन देंगे उसके अंदर कैपेबिलिटी होनी चाहिए अपने शेप को वापस करने की, नहीं तो वो चीज़ फेल हो जाएगी। क्योंकि हुक्स ने बोला था कि स्ट्रेस प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन होना चाहिए। अगर ऐसे नहीं हुआ, आपकी विकृति आ गई ज़्यादा, स्ट्रेस आया कम, तो वो चीज़ हम क्या मानेंगे, फेल, ठीक है। हमें ये चीज़ हमेशा याद रखनी है। अब हम RCC की तरफ बढ़ते हैं आगे। जो कंक्रीट है वो होमोजीनियस होगी, यानी कंक्रीट का जो मिक्सचर होगा ना किसी भी स्ट्रक्चर को बनाने, बनाने में, जैसे बीम है, इस स्ट्रक्चर को बनाने में जो कंक्रीट पड़ी है, माना एम ट्वेंटी पड़ी है, तो ये होमोजीनियस अच्छे तरीके से क्या होगी, मिक्स होगी। एम ट्वेंटी जो होता है RCC का जो मिनिमम ग्रेड होता है, जो RCC में यूज़ होता है वो एम ट्वेंटी यूज़ होता है। एम ट्वेंटी से नीचे हम यूज़ नहीं करते, जैसे एम फिफ्टीन वगैरह नहीं करते। RCC में जो मैक्सिमम ग्रेड यूज़ होता है वो होता है, RCC में जो ग्रेड यूज़ होता है वो होता है M twenty, M twenty five या एम ट्वेंटी से ऊपर ही हमारा यूज़ होता है। दूसरी एजम्पशन है the tensile strength of concrete is ignore.
जो टेंसाइल, अ, स्ट्रेंथ होती है कंक्रीट की वो हमेशा इग्नोर की जाती है। मतलब माना ही जाता है कि स्ट्रक्चर में जो कंक्रीट है वो बिल्कुल भी क्या नहीं उठाती है, टेंशन लोड नहीं उठाती है, ऐसा हमें मान के चलना है। दूसरा हमें तीसरा एजम्पशन ये मान के चलना है कि steel and concrete are well bounded. Steel और जो कंक्रीट है वो अच्छे तरीके से क्या है, एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है। यानी अगर हम क्या करते हैं, यानी कि अगर स्टील पे जो लोड आ रहा है वो कंक्रीट पे पक्का ट्रांसफर होगा और कंक्रीट पे जो लोड आ रहा है वो स्टील पे अच्छे तरीके से ट्रांसफर होगा, जब हम ये एजम्पशन मानते हैं। तीसरी एजम्पशन है the section before bending and after bending is plane. जो सेक्शन है वो बेंड होने से पहले प्लेन होगा और बेंड होने के बाद क्या होगा, प्लेन। अब इस बात को हम थोड़ा समझते हैं, ठीक है, इस बात को हम समझेंगे, अभी मैं इस बात को छोड़ रहा हूँ, इस बात को हम समझेंगे आगे चल के। It is assume that the area of concrete of tension side is ineffective. हमें ये मानना है कि टेंशन साइड जो कंक्रीट का एरिया होता है वो इनफेक्टिव होता है। माना स्टील हमारी यहाँ बढ़ रही है, कंक्रीट हमारी यहाँ है, तो स्टील के साइड जो भी कंक्रीट का एरिया जाएगा वो हम मानते हैं कि वो है ही नहीं, यानी इनफेक्टिव है। और तीसरा, there is no initial stress during concrete. Concrete में कोई भी इनिशियल स्ट्रेस नहीं होनी चाहिए, यानी कि आप किसी स्लैब में अगर स्टील लगा रहे हो तो इस स्टील में किसी तरीके का कोई खिंचाव नहीं होना चाहिए जब आप इसमें कंक्रीटिंग कर रहे हो। इसका मतलब ये है। अब इन सारी एजम्पशन को जब हम अप्लाई करेंगे तो हम अच्छे से समझेंगे, ठीक है। रिकॉर्ड हो तो इसको समझने के लिए, अब हम अच्छे से समझने के लिए हम एक चीज़ को समझते हैं। ये हमारा बीम, ये हमारी वॉल, और इस पे क्या कर रहा है, एक बीम क्या ले रहा है, सपोर्ट ले रहा है। ये हमारे बीम का है एल सेक्शन, ठीक है। इस बीम का अगर मैं थ्री डी बनाऊं तो बीम कुछ इस तरीके से होगा, ये ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है। अब होता क्या है कि जब भी किसी बीम पे फोर्स आता है, ठीक है, अगर मैं इसका फ्रंट व्यू आपको दिखाऊं तो बीम दिखेगा ऐसा फ्रंट से, ठीक है। अब हम ये मानते हैं कि किसी बीम पे आया है कोई फोर्स, जिसकी वजह से बीम क्या हो रहा है, हल्का सा डिफ्लेक्शन आ रहा है और बीम झुक रहा है ऐसे, ठीक है, ठीक है। अब होता क्या है, जो कंक्रीट है वो कंप्रेशन में होती है अच्छी और टेंशन में होती है वीक, जिसकी वजह से जब इस पे ऊपर से फोर्स आ रहा है तो जो लोड लगेगा वो अंदर की तरफ लगेगा, जो फोर्स लगेगा वो भी अंदर की तरफ लगेगा, और जो टेंशन लगेगा वो बाहर की तरफ इस पर लगेगा, ठीक है। इस तरीके से अगर आप किसी भी चीज़ को दबाते हैं तो ऊपर से इस पर कंप्रेशन आएगा और नीचे से क्या आएगा, इस पर टेंशन फोर्स आएगा, ठीक। जिसकी वजह से कंक्रीट कंप्रेशन में तो अच्छा होता है पर टेंशन में अच्छा नहीं होता, जिसकी वजह से इसमें यहाँ पे क्रैक आ सकते हैं। इस क्रैक को रोकने के लिए हमेशा बॉटम की साइड में आप लगाते हैं स्टील ऐसे। अगर मैं यहाँ पे दिखाऊँ तो स्टील लगेगा ऐसे, ठीक है। ये होती है हमेशा मेन रीइंफोर्समेंट या मेन बार इसको हम बोलते हैं, जो टेंशन की साइड लगती है, ठीक है। और हमारे पास जो RCC में मैक्सिमम स्ट्रक्चर दिए हैं वो दिए गए हैं सिंगली सपोर्टेड बीम।
तो जो हमारे पास RCC में जो मैक्सिमम स्ट्रक्चर दिए गए हैं वो दिए गए हैं singly reinforcement beam, singly reinforcement beam. अब आपकी बुक में मैक्सिमम सिंगली रिइंफोर्समेंट बीम ही क्यों लिखा है, वो इसलिए क्योंकि इसमें जो भी स्टील डिज़ाइन होगा मेन बार के तौर पे वो हमेशा टेंशन की साइड से होगा, जिसकी वजह से इसको सिंग-, सिंगली रिइंफोर्समेंट बीम कहा है, क्योंकि जो स्टील यूज हो रहा, हो रहा है वो केवल एक साइड से हो रहा है, ठीक है। हालांकि ऊपर से भी स्टील यूज़ होता है, पर ये वाली स्टील केवल एंकर बार होती है। ये एंकर बार वगैरह क्या होती है हम आगे जाके समझेंगे, ठीक है। तो बेंडिंग तो फोर्स जो इस पर आया सबसे ज़्यादा बेंडिंग आई नीचे, इसलिए टेंशन, टेंशन जोन हमारा बना नीचे, तो यहाँ पे हो गया, इसको बोल देंगे हम टेंशन फोर्स। तो इसको रोकने के लिए यहाँ पे लगाए हमने बेंडिंग की बार, ठीक है। अब, अब होता क्या है, ऊपर है हमारे पास कंप्रेशन फोर्स और नीचे हमारे पास टेंशन फोर्स। इसके बीच में कोई ना कोई ऐसी लाइन ज़रूर होगी जहाँ कंप्रेशन भी ज़ीरो होगा और टेंशन भी ज़ीरो होगा, क्योंकि ये फोर्स अभी कंप्रेशन का जो फोर्स है वो अंदर की तरफ लगा है। ऐसा कौन सी लाइन है जिसकी वजह से जो फोर्स है ये बाहर की तरफ यहाँ से चला गया? ऐसी कोई ना कोई लाइन होगी जिस पे कंप्रेशन और टेंशन फोर्स जीरो होंगे, जिसकी वजह से ऊपर का जो कंप्रेशन फोर्स था नीचे वो टेंशन के टेंशन में क्या हो गया, बदल गया। तो एक लाइन ऐसी होती है जहाँ कंप्रेशन और टेंशन के फोर्स क्या होते हैं, ज़ीरो, जिसको हम बोलते हैं neutral axis. Neutral axis, neutral axis ऐसी एक्सिस होती है जिसपे कंप्रेशन और टेंशन फोर्स ज़ीरो होता है, क्योंकि लोड आने पे ऊपर का फोर्स कंप्रेशन था, नीचे का फोर्स था टेंशन। तो मीटिंग पॉइंट पे एक ऐसा पॉइंट ज़रूर होगा, एक ऐसी लेयर ज़रूर होगी जहाँ कंप्रेशन भी हमारा ज़ीरो होता है और टेंशन भी हमारा ज़ीरो होता है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर मैं बोल सकता हूँ कि हमारे जो बीम होता है simply supported beam, simply supported beam पे दो हमेशा हमारे क्या होता है, सपोर्ट्स होते हैं ऐसे। तो अगर हम बीम को पढ़ें तो बीम का जो सिंपली सपोर्टेड बीम होता है वो ऐसा होता है, इसके दो सपोर्ट होते हैं, इस पे बीम होता है यहाँ पे और यहाँ पे भी होता है इसका सपोर्ट। तो जो बार दी जाती है हमेशा नीचे टेंशन की साइड पे दी जाती है। अगर हम इसका थ्री डी व्यू देखें तो थ्री डी व्यू में क्या होगी, ये बार हमें यहाँ पे गोले की फॉर्म में दिखेंगी, ठीक है, ठीक। तो हमेशा जो बारें हुई है नीचे के लिए डिज़ाइन हुई है सिंपली सपोर्टेड में, जो बार हुई नीचे के लिए डिज़ाइन हुई है इसलिए इसको बोलते हैं सिंगली रिइंफोर्समेंट बीम। और ये बारें यहाँ पे इसमें ऐसे दिखेंगी। स्टडी हमेशा क्रॉस सेक्शन की होती है, एल सेक्शन की नहीं होती, ठीक है। तो अगर मैं इसका एल क्रॉस सेक्शन बनाऊँ तो कैसा दिखेगा मुझे, ऐसे, जिसमें नीचे बार होंगी और यहाँ बीचों बीच एक न्यूट्रल एक्सेस जारी होती है जिसमें कंप्रेशन फोर्स भी ज़ीरो होता है और टेंशन फोर्स भी ज़ीरो होता है। वो इसलिए होता है कि अगर फोर्स आया तो ऊपर का लेयर तो कंप्रेशन फोर्स उठाएगी, पर नीचे की फोर्स क्या करेगी, नीचे की लेयर जो होती है वो टेंशन फोर्स लाती है। तो बीच में कोई ना कोई ऐसी लेयर होती है जहाँ कंप्रेशन और टेंशन दोनों ज़ीरो होता है, जिसको हम बोलते हैं न्यूट्रल एक्सेस। तो न्यूट्रल एक्सेस के लिए हम बोल सकते हैं कि जिस लेयर में कंप्रेशन और टेंशन फोर्स ज़ीरो होता है, यानी कि इसमें स्ट्रेस भी ज़ीरो होता है और स्ट्रेन भी ज़ीरो होता है, क्योंकि जब इसमें फोर्स ही नहीं लगेगा तो स्ट्रेस भी नहीं आएगा और ना ही इसमें स्ट्रेन आएगा। तो जिसमें स्ट्रेस और स्ट्रेन ज़ीरो होता है that is हमारी न्यूट्रल एक्सिस, ठीक है। तो हम जो स्टडी करेंगे हम करेंगे क्रॉस सेक्शन की इसकी, जो कि मैंने यहाँ पे बनाया। अब इसको हम डिटेल में पढ़ते हैं आगे। अगर हम बीम का क्रॉस सेक्शन बनाएं, अगर हम बीम का क्रॉस सेक्शन बनाएं तो वो कुछ इस तरीके से बनेगा, ठीक है। इसमें नीचे क्या होगी, स्टील होगी। इस बीम की चौड़ाई को मैं बोल दूँ बी। ये जो क्रॉस सेक्शन है, ये एल सेक्शन जो बीम का होता है, इसका मैंने एक क्रॉस सेक्शन का टुकड़ा उठाया है, ये वाला, ठीक है। हमेशा इसकी स्टडी पढ़ेंगे हम, ठीक है। अब ये बी है और ये क्या हमारे पास इसकी डी। बी होता है हमारे पास टोटल डेप्थ, डी होती है हमारे पास, बी होता है हमारे पास टोटल विड्थ, ठीक है, और डी होता है हमारे पास टोटल डेप्थ, ठीक है। और अगर इस बार के मैं सेंटर की बात करूँ, इस बार के सेंटर से अगर मैं डिस्टेंस लूँ टॉप लेयर से, इसको हम बोलते हैं इफेक्टिव डेप्थ, जिसको मैं शो करूँगा स्मॉल डी से। स्मॉल डी होता है इफेक्टिव डेप्थ। अब इस बार के सेंटर से, इस बार के सेंटर से बॉटम लेयर की जो डिस्टेंस होती है ये, इसको बोलते हैं हम इफेक्टिव कवर, इफेक्टिव कवर, ठीक है। इस बार के सेंटर से और बॉटम की, इस बार के सेंटर के बॉटम से, बार के सेंटर के बॉटम से नीचे की जो डिस्टेंस होती है इसको बोलते हैं हम क्लियर कवर। दोनों में फ़र्क है। इफेक्टिव कवर जो होता है उसमें डाया के सेंटर से लेते हैं आप बॉटम लेयर तक, और क्लियर कवर में आप बार के बॉटम से लेते हैं नीचे क्लियर कवर तक। अगर मैं बोलूँ इफेक्टिव डेप्थ बराबर क्या होता है, तो उसका जो फॉर्मूला बनेगा वो बनेगा half dia of bar, half dia of bar, क्योंकि क्या हो रहा है, बार के सेंटर से हो रहा है, ठीक है, और नीचे अपने साथ क्या कर रहा है, प्लस क्लियर कवर भी इसमें इंक्लूड होगा। तो बार के सेंटर से बॉटम की distance that is effective cover. तो इफेक्टिव कवर में क्या आता है, हाफ डाया ऑफ बार और जो नीचे क्लियर कवर है वो भी। ये क्लियर कवर कहाँ से लिया गया है, बार के बॉटम से बॉटम लेयर तक डिस्टेंस होती है क्लियर कवर।